गुरुजी के बारे में कहना बहुत बुश्किल है और इतने बड़े भगवान जो आपके सामने बैठे हैं उनके आगे अगर हम मत्था भी टेक लेते हैं कहते थे इस बड़े मंदर में इतनी शक्ति है कि जो बाहर से भी मत्था टेक के चले जाएगा उसको भी ब्लेसिंग है कहते थे शिवलिंग में इतनी शक्ती है कि बारा जोती लिंग में जो मनों कामना पूरी नहीं होगी वो इस जगा पे पूरी होगी क्योंकि यहां इतना तप और इतना पाथ गुरुजी ने किया हुआ बड़ा मंदर is the most blessed place with such positive vibrations you're healed at every level of your life गुरुजी कहते थे कि व्रत ना करो fasting ना करो उन्होंने सब वेमों से बाहर निकाला क्योंकि वो कहते थे बुखे रेंदो तो आनों का दे रब नहीं मिल सकता कहते रेखी गुरुजी ने मना करी past life regression गुरुजी ने मना किया because he said पुठे कम करते हो गुरुजी महाशिव हैं वो भगवान हैं वो इतने बड़े भगवान हैं अगर हम गुरुजी को मत्था टिकते हैं तो पूरे भ्रहमांट को मत्था टिकते हैं वो कहते थे सारे देवी देवता मेरे को ही नमसकार करते हैं ते सारा सूरज मेनो नमशकार करके उगदा है तो इतनी बड़ी बात कह रहे थे लोग मुर्टिया नो मत्थे टेक देने ते शिव सामने बैठ है गुरुजी इस ताट ओम, ताट ओमकार, ताट लाइट, ताट एनरजी जो इस दुन्या को संभालती है एसे बहुत सारे miracles हैं जो गुरुजी के साथ मैंने experience करी मेरी पूरी जिन्दगी एक miracle है और I can write a book on गुरुजी बिकास जो सास में लेती हूँ वो गुरुजी के दियो है और हमेशा एक छोटी सी अरदास गुरुजी से होते है कहते थे चल दे फिर दे उड़ते बैठते तुसी पाठ कर सकते हो जरूरी नहीं है कि आपने कोई rituals में पढ़ना है कि सुबह हमें उठके पहले नहाना है हमें अगर बत्ती जलानी उन्होंने साब rituals से हमें हटा दिया कहते थे ओम नमश्यवाए शिवजी सदा सहाए ओम नमश्यवाए गुरुजी सदा सहाए यह एक महा मंत्र है और यह यह dead body को भी alive कर सकता है और उन्होंने कोई system नहीं बांधा कि कब पाठ करो कहते थे चल दे फिर दे उड़ दे बैठ दे पाठ करो और मैंनों याद करो कहते हैं एक टाइम आएगा मेरी फोटों भी गल्ला करन किया and today is the time कि उनकी फोटों भी हमसे बात करती है कहते थे अगर तुम छोटी फोटोग्राफ लेके पानी डाल डाल के पियोगे तो अम्रित बनेगा और अम्रित से ये आपकी जो बेमारियां जो हीलिंग हैं ये सब आपको ठीक होगा और मन से अगर आप गुरुजी को अरदास करोगे तो होई नहीं सकता कि हमारी वो अरदास ना सुने क्योंकि अरदास में इतनी शक्ति है इतनी शक्ति है कि मैं आपको बतानी सकते